हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं prabal, आपका दोस्त, और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल darshanik bharat में। दोस्तों, हमने जीव आ, हमने द्रव्य के विषय में पिछले वीडियो में जाना था और जाना था कि द्रव्य के दो रूप हैं, अस्तिकाय और अनस्तिकाय। तो उन्हीं अस्तिकाय और अनस्तिकाय को समझाने के लिए मैंने ये वीडियो तैयार किया है। तो आज इस वीडियो में हम अस्तिकाय और अनस्तिकाय के विषय में पूरी बात कर लेंगे और उसके बाद द्रव्य का जो हमारा अभी संदर्भ चल रहा था वो पूरा हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीव, अजीव और काल की, क्योंकि हमने जाना था कि द्रव्य के दो भेद हैं, एक अस्तिकाय और अनस्तिकाय। अस्तिकाय में आता है जीव और अजीव, और अनस्तिकाय में सिर्फ एक चीज़ को रखा जाता है, काल को। आज हम जानेंगे कि ये अस्तिकाय और अनस्तिकाय क्या हैं और जीव अजीव विस्तृत रूप से क्या है। पहले तो ये समझ लीजिए कि जिस शब्द से जीव को संबोधित किया जाता है वो कुछ और नहीं है बल्कि क्या है, आत्मा है। इसलिए उसे क्या कहा जाता है, jivatma. क्या है वह? jivatma. अब सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये jivatma जो है वो क्या है, यानी जीव जो है वो क्या है। देखिए, जीव को किस क्या कहा जाता है, अस्तिकाय द्रव्य। अस्तिकाय का अर्थ होता है जिसमें विस्तार होता है। मैंने बताया था कि अस्तिकाय का अर्थ क्या है, extended. extended मानी ऐसे द्रव्य जो जिनमें विस्तार हो। जैसे कि हम देखते हैं एक पेड़ को देखते हैं, पेड़ छोटा होता है और धीरे धीरे करके बड़ा हो जाता है। हम स्वयं को देखते हैं और अन्य जीवधारियों को देखते हैं, उन सभी में विस्तार होता है। नदी में बहता हुआ छोटा सा पत्थर सालों साल नदी में बहते बहते बड़ा हो जाता है, है ना। तो इन सभी द्रव्यों में क्या है, विस्तार है। जिनमें प्राण है उनमें भी विस्तार है और जिनमें प्राण नहीं है उनमें भी विस्तार है। यानी जीव और अजीव दोनों में ही विस्तार है, विस्तार होता है और दोनों का ही अपना शरीर भी होता है, इसलिए उन्हें क्या कहा जाता है, अस्तिकाय द्रव्य। तो जीव क्या है, जीव एक अस्तिकाय द्रव्य है, यानी अस्तिकाय द्रव्य है। इसका मतलब यह है कि जीव में विस्तार होगा, जीव स्थान घेरेगा और जीव शरीर धारण करेगा, और ऐसा होता भी है। हम देखते हैं, हम स्वयं एक जीव हैं, है ना। अन्य जो प्राणी हैं वो भी जीव हैं, जिनमें प्राण नहीं है वो क्या है, अजीव है।
तो जीव का तात्पर्य है जैन दर्शन में जीव शब्द से जिसे संबोधित किया जाता है वो होती है आत्मा। अन्य दर्शनों ने इसके लिए आत्मा कह दिया है, वहीं जैन दर्शन ने क्या कहा है, उसे जीव। इसलिए हम जीव को सामान्यतः किस शब्द से शब्द से प्रयोग में लाते हैं, जीव आत्मा कहकर, है ना। तो अब आत्मा हम के विषय में हम जान चुके हैं, आत्मा का स्वरूप धर्म क्या है। आत्मा का स्वरूप धर्म है चेतना। मैंने बताया था कि चेतना आत्मा का गुण है, और गुण क्या होते हैं, स्वरूप धर्म। स्वरूप धर्म वे होते हैं जो कभी अलग नहीं होते, है ना, द्रव्य से, द्रव्य के साथ हमेशा जुड़े रहते हैं। और आत्मा को जैन दर्शन ये कहता है कि, मैंने यहाँ लिखा भी है कि चैतन्य चेतना जो है वो आत्मा का क्या है, स्वरूप धर्म है। ये जैन दर्शन के अनुसार, यानी आत्मा और चेतना ये दोनों साथ साथ रहते हैं। आत्मा जब शरीर में प्रवेश करती है तो शरीर में चेतना आती है, और आत्मा जब शरीर से निकल जाती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आत्मा से चेतना अलग हो जाएगी। वो शरीर में होती है तब भी उससे चेतना जुड़ी रहती है, और शरीर से बाहर होने पर भी चेतना आत्मा के साथ जुड़ी रहती है, क्योंकि चेतना क्या है, आत्मा का स्वरूप धर्म है। इसके विपरीत जो न्याय वैशेषिक हैं वो ये मानते हैं कि चैतन्य आत्मा का आगंतुक धर्म है। यानी न्याय वैशेषिक ये कहते हैं कि जब आत्मा में चेतना सामान्यतः नहीं होती है, उसमें चेतना तभी आती है जब वो शरीर में प्रवेश करती है, है ना। मन, इंद्रिय और इस शरीर से जब आत्मा का संयोग होता है तो चेतना उत्पन्न होती है, वो ये कहते हैं। और जैसे ही आत्मा शरीर से बाहर निकलती है फिर से कैसी हो जाती है, अचेतन। यानी स्वभावतः आत्मा कैसी मानते हैं वो, अचेतन, ठीक है। लेकिन जब वो शरीर में प्रवेश करेगी तो चैतन्य हो जाती है। अब चूंकि जीव जो है वो, जीव जो है वो क्या है, आत्मा, और आत्मा का स्वरूप धर्म है चेतना, तो इसका मतलब क्या है, जीव कैसे होंगे, चैतन्य। जीव में चेतना होगी, है ना, क्योंकि जीवों में क्या है, जीव क्या है, जीव शब्द से आत्मा को ही तो संबोधित किया जा रहा है। तो जीव कैसा होता है, चेतना युक्त द्रव्य होता है, ठीक है। तो इसीलिए कहा गया है कि चैतन्य लक्षणों jiva, यानी जीव का लक्षण क्या है, चेतना। और कैसा लक्षण है जीव का, चेतना, स्वरूप लक्षण है ना, उसका गुण है ये जो कभी उससे अलग नहीं होगा। तो देखिए जीव से किसे संबोधित किया गया है, आत्मा को, ठीक है। अब आत्मा जिन जिन जीवधारियों में है उनके लिए भी जैन दर्शन जो है जीव शब्द का प्रयोग कर देता है, लेकिन जो इसका वास्तविक उपयोग है वो किस लिए होता है, जीव के, जीव आत्मा के लिए। जीव से किसे संबोधित किया जाता है, जीवात्मा के लिए, ठीक है।
अब बात आती है कि जीव जो है उसके स्वरूप को हम कैसे जानें, तो हम जरा सी उसके विषय में विशेषताएं जान लें तो हम उसके स्वरूप को समझ जाएंगे कि जीव वास्तव में कैसा होता है। तो जीव क्या है? जीव यानी जीव आत्मा है। तो जीव, जैन दर्शन ये मानता है कि जीव जो है वो ज्ञाता है, करता है और भोगता है। मैंने पिछले वीडियो में इसकी इसकी बात की थी। ज्ञाता वह होता है जो संसार में जितनी वस्तुएं होती हैं उन सब का ज्ञान प्राप्त करता है। ज्ञेय वस्तुओं का जो ज्ञान प्राप्त करता है, यानी विषयों का जो ज्ञान प्राप्त करे वह तो ज्ञाता है, है ना, और वो स्वयं ज्ञान का विषय नहीं बनता। तो ज्ञाता की विशेषता होती है कि वह सभी वस्तुओं का ज्ञान प्राप्त करता है, लेकिन स्वयं किसी के ज्ञान का क्या नहीं बनेगा, स्वयं ज्ञान का विषय नहीं बनता, यानी स्वयं ज्ञेय यानी ज्ञेय वस्तु नहीं बनता वो कभी भी, ठीक है। यानी उसका ज्ञान, वह तो सबका ज्ञान लेगा लेकिन उसका ज्ञान कोई नहीं लेगा, इसलिए उसे ज्ञाता कहा जाता है। अब ऐसी क्या, ऐसा कैसे हो सकता है कि आत्मा सभी का ज्ञान ले लेकिन आत्मा का कोई ज्ञान ना ले, है ना। यानी आत्मा आ, कभी किसी के लिए ज्ञान का विषय ना बने या ज्ञेय वस्तु ना बने आत्मा, ऐसा क्या संभव है? तो ऐसा इसलिए संभव है क्योंकि जो सबको जानता है उसको कोई नहीं जान सकता। दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं उस सबको जानने का, यानी सबका ज्ञाता जो है उसका ज्ञाता कोई नहीं हो सकता, ठीक है। इसको ऐसे समझा जा सकता है कि जो सबको प्रकाशित करता है उसे स्वयं कौन प्रकाशित करेगा। जैसे कि सूर्य कह लीजिए, है ना, इस संसार को प्रकाशित करने वाला कौन है? सूर्य। अब प्रश्न उठता है कि सूर्य अब कभी बुझ जाए, <laughs> एक उदाहरण मान लीजिए कि सूर्य यदि बुझ बुझ जाता है तो सूर्य को प्रकाशित कौन करेगा? कोई नहीं। तो ऐसा ही यहाँ होता है कि जो ज्ञाता होता है, जो सभी विषयों का ज्ञान प्राप्त करता है, वह कभी ज्ञान का विषय नहीं बनता, वह कभी ज्ञेय नहीं बनता, ठीक है। और आत्मा क्या है? करता है, यानी जीव आत्मा जो है वो करता है। करता कैसे कि अपने वह कर्म करती है, और यह कर्म ही तो होते हैं जिसके कारण आत्मा बंधन युक्त हो जाती है जैन दर्शन के अनुसार, है ना। कर्म पुद्गल जो होते हैं उनसे चिपक जाती है आत्मा, तो वह बंधन युक्त हो जाती है। तो आत्मा क्या है? करता है क्योंकि वह कर्म करती है, और जब कर्म किए जाते हैं तो उनका लाभ या हानि होती है, यानी उनका कुछ फल मिलता है, अच्छा या बुरा जैसा भी हो, ठीक है। तो जो अच्छे या बुरे फलों को भोगता है उसे कहते हैं भोक्ता, है नहीं। तो आत्मा जैसे भी कर्म करती है उसके अनुसार जो उसका फल होता है वह कौन वह कौन भोगता है? वह भी आत्मा ही भोगती है। तो आत्मा क्या है? ज्ञाता, कर्ता और भोक्ता है जैन दर्शन के अनुसार।
आगे जो jivatma है वह नित्य है और शरीर से भिन्न है। देखिए, हमने चार्वाक दर्शन पढ़ा था और चार्वाक ने यह कहा था कि आत्मा जो कुछ है वह शरीर है, हुँ? या वहाँ चैतन्य की बात करी थी, है ना। जो चेतना का जन्म होता है, जैन दर्शन ये कहता है कि शरीर के अंदर चेतना आत्मा की, आत्मा के कारण आती है, क्योंकि आत्मा का ही स्वरूप लक्षण क्या है? चेतना है। तो जैसे ही आत्मा शरीर में प्रवेश करती है, शरीर में क्या आ जाती है? चेतना। और उधर चार्वाक क्या कहते हैं? चार्वाक ये कहते हैं कि भौतिक पदार्थ मिलकर, है ना, चार भौतिक पदार्थ, वैसे पांच भूतों को स्वीकार किया जाता है, ठीक है, सामान्यतः, लेकिन चार्वाक जो हैं वो पांच भूतों का, पांच भूतों को मानते हैं, पृथ्वी, अग्नि, जल और वायु। वे पांचवें भूत यानी कि आकाश को स्वीकार नहीं करते हैं। वही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, आकाश के बिना तो कुछ संभव ही नहीं है। आकाश को महाभूत के रूप में स्वीकार करना जरूरी है। तो वे पांच भूतों में से सिर्फ चार भूतों को ही स्वीकार करते हैं, पृथ्वी, अग्नि, जल और वायु को। और ये कहते हैं कि ये कैसे हैं? ऐसे हैं जिनमें जो चैतन्य नहीं है स्वयं, उनमें स्वयं में चेतना नहीं है किसी प्रकार की, वो जड़ जड़ पदार्थ हैं, ठीक है। तो वे ये कहते हैं चार्वाक कि ये जो चार जड़ पदार्थ हैं यही परस्पर मिलकर चेतना को उत्पन्न कर देते हैं। शरीर, हमारा शरीर इन्हीं चार जड़ पदार्थों से मिला है, बना है चार्वाक के अनुसार। और यही चार पदार्थ जो हैं वो जब परस्पर संयोग करते हैं तो स्वतः चेतना उत्पन्न हो जाती है शरीर में, है ना। जैसे वैसे ही कि जैसे सुपारी, पान, कत्था, चूना ये मिलकर लाल रंग को यानी लालिमा को उत्पन्न करते हैं। इन चारों में से यानी पान, सुपारी और कत्था, चूना, इनमें से कोई भी लाल नहीं होता, लेकिन जब ये चारों मिलते हैं तो लालिमा उत्पन्न होती है। वैसे ही ये चार भूत जब मिलते हैं, है ना, पृथ्वी, अग्नि, जल और वायु, तो चेतना उत्पन्न होती है। वे ये मानते हैं, यानी वे जड़ पदार्थों से चेतना को, चेतना की उत्पत्ति मानते हैं। और जैन दर्शन ये कहता है कि शरीर में चेतना जो होती है वो किसके कारण उत्पन्न होती है? जीव के, यानी jivatma के कारण, क्योंकि jivatma का ही स्वरूप लक्षण क्या है? चेतना है। तो जो जैनी है वे चार्वाक के देह आत्मवाद का खंडन करते हैं, जिसमें चार्वाक ने कहा है कि देह ही यानी शरीर ही आत्मा है। तो इस बात को जैन दार्शनिक नहीं मानते। तो जीव कैसा है? नित्य है, यानी स्थायी तत्व है, और शरीर कैसा है? एक अनित्य तत्व है, आज होता है कल नहीं, है ना। तो जीव यानी jivatma एक स्थायी चीज़ है और शरीर एक अनस्थायी चीज़ है, वो नष्ट नष्ट हो जाता है। तो इसलिए जी, जीव में यानी jivatma में और इस इस भौतिक शरीर में बहुत सारे फ़र्क हैं।
जैन दर्शन के अनुसार। तो ये शरीर तो कभी जीव यानी आत्मा हो ही नहीं सकता, तो इसलिए चार्वाक का तो खंडन करते हैं वो। आ कहते हैं कि जीव चेतन और स्थायी द्रव्य है, जबकि शरीर क्या है? पुद्गल है। मैंने पुद्गल आपको बताया था, जिन चीज़ों को और अन्य दर्शन जड़ पदार्थ कहते हैं, जिनमें चेतना ना हो ऐसे पदार्थ, उसको क्या कहा है यहाँ पे? पुद्गल कहा है। इस संसार में हम जो भी देखते हैं, जो भी अचेतन है, वो पुद्गल से, उसका जन्म किससे हुआ है? पुद्गल से, वह पुद्गल से बना हुआ है। ठीक है, तो शरीर हमारा जो है उसमें स्वभावतः चेतना नहीं होती, वो अचेतन चीज़ है, एक जड़ पदार्थ है। कौन? शरीर। तो वह पुद्गल है। और जीव जो है वो चेतन चीज़ है, आत्मा, आत्मा में चेतना होती है। ठीक है, तो शरीर में चेतना सिर्फ तभी उत्पन्न होती है जब शरीर में कौन प्रवेश करता है? jivatma. ठीक है, तो आत्मा स्वभाव से कैसी है? चेतन। और शरीर स्वभाव से कैसा है? अचेतन। ठीक है, तो चेतना की उत्पत्ति जैन दर्शन किसके कारण मानता है? इस जीव के कारण, इस jivatma के कारण कि शरीर में चेतना jivatma उत्पन्न करती है, है ना, चार्वाक के विपरीत। और शरीर पुद्गल है, इसलिए यह स्वभावता कैसा है? अचेतन और नश्वर है। अतः जीव और शरीर एक ना होकर कैसे हैं? दो भिन्न चीज़ें हैं। दो भिन्न चीज़ें इसलिए हैं क्योंकि आत्मा कैसी है, यानी जीवात्मा कैसी है? स्थायी और चेतन। और ये जो हमारा भौतिक शरीर है वो कैसा है? अचेतन और नश्वर। तो ये दोनों एक दूसरे से विपरीत स्वभाव वाली चीज़ें हैं। तो समानता हम देख सकते हैं कि इनमें भेद हैं, इनमें अंतर है। jivatma शरीर की क्या है? चालक मात्र है। देखिए, ये भौतिक शरीर जो है, ऐसे समझ लीजिए कि ये जो हमारा शरीर है, ये जैसे कंप्यूटर होता है, उसके दो भाग होते हैं, एक हार्डवेयर और एक सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो शरीर को, कंप्यूटर को चलाने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? सॉफ्टवेयर की। तो सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का क्या है? उसका एक, उसे चलाने वाली चीज़ है, उसका चालक है। वैसे ही जैसे बस को ड्राइवर चलाता है, ऐसे ही हमारे शरीर की भी क्या है, जो jivatma है वो क्या है? वो चालक है। समझ रहे हैं? तो jivatma शरीर की चालक मात्र है। जब तक जीव, jivatma इस शरीर में रहती है तब तक चलायमान रखती है शरीर को। इस शरीर के अंग प्रति अंग को चलाने के लिए किसकी ज़रूरत है? jivatma की। और इसमें एक विशेष बात यह है कि मतलब एक और बड़ा भेद जीव शरीर में और jivatma में यह है कि jivatma जो होती है वो आकारहीन होती है। जैसे प्रकाश का कोई आकार नहीं होता। देखा है, प्रकाश को आप क्या करो, आप जिस आकार के कमरे में रख दोगे प्रकाश का वही आकार हो जाता है। यहाँ कहने का तात्पर्य है, मैं प्रकाश का उदाहरण यहाँ इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि आगे भी मैंने इस्तेमाल किया है इसका। अगर चौकोर कमरे में दीपक को रख दो तो हम प्रकाश का प्रकाश उसके प्रत्येक दीवार तक पहुँच के कैसा रूप धारण कर लेगा? चौकोर।
और अगर अष्टभुजीय कमरे में रख दोगे, आठ भुजाओं वाले कमरे में, तो प्रकाश कैसा रूप धारण कर लेगा? आठ, है ना, अष्टभुजीय रूप धारण कर लेगा। तो ऐसे ही जल को देख लीजिए, उसे जैसे पात्र में रख दोगे तरलता के कारण वैसा ही रूप वह धारण कर लेता है। तो jivatma आकारहीन है और शरीर कैसा है? आकार में है। इस चीज़ को हम आगे भी समझेंगे। यह भी एक भेद है, मतलब विशेषता है जीव की। अब jivatma की एक और विशेष बात यह है कि jivatma में क्या होते हैं, अनंत चातुष्ट होते हैं, यानी चार चीज़ों की अनंतताएं या पूर्णताएं होती हैं। कौन कौन सी? वह अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत शक्ति और अनंत आनंद। ठीक है, तो jivatma जो होती है उस वो इन चार पूर्णताओं से, इन चीज़ों की स्वभावता, आत्मा देखिए, आत्मा जब शरीर से मुक्त होती है उसके अंदर तो ही ये चार ये पूर्णताएं होती हैं या चार अनंतताएं, ये तब होती हैं जब वह शरीर के बंधन में ना पड़ी हो। जब शरीर के बंधन में पड़ जाती है jivatma तो उसके अंदर ये चार चीज़ें, इन चार चीज़ों पे ऐसे मान लीजिए कि आवरण पड़ जाता है एक, तो ये चार चीज़ें उसके अंदर उस समय जो है वो ढक दी जाती हैं, समाप्त नहीं होती। विशेष बात यह है, यह उसके अंदर बनी रहती हैं। ठीक है, क्योंकि ये ये आत्मा के ये भी स्वभाव धर्म है, जैसे चेतना है, ये उसमें हमेशा बने ही रहते हैं। लेकिन ये इन पे क्या होता है, जब आत्मा या jivatma शरीर के संपर्क में आती है तो ये ये अनंत चतुष्ट जो चातुष्ट होता है, अनंत चातुष्ट, इस पर आवरण पड़ जाता है, लेकिन आत्मा से अलग नहीं होता, उसमें बना रहता है। ठीक है, तो ये चार उसमें पूर्णताएं पाई जाती हैं आत्मा के अंदर, अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत शक्ति और अनंत आनंद। ठीक है, और यह कि इस, इस संसार में जो जीव हैं वो कैसे हैं, अनेक हैं। जीव से, प्राणियों से मैं यार यहाँ तात्पर्य नहीं है, यहाँ आत्माओं को जैसे सांख्य दर्शन मानता है। आपको जब सांख्य दर्शन में पढ़ाऊँगा तो उसमें बताऊंगा सांख्य दर्शन में मूल तत्व के रूप में दो चीज़ों को स्वीकार किया गया है, परम तत्व के रूप में दो चीज़ों को स्वीकार किया जाता है, प्रकृति और पुरुष। तो प्रकृति तो जड़ पदार्थ है, है ना, यानी निश्चेतना, जिसमें जिसमें चेतना ना हो, है ना, ऐसा पदार्थ या निष्प्राण पदार्थ जो है वो प्रकृति, और पुरुष जो है उससे तात्पर्य आत्मा से है। ठीक है, तो संसार में ये माना गया है सांख्य दर्शन में कि जित आत्माएं जो हैं, जितने प्राणी हैं उतनी आत्माएं हैं, और ये कैसी हैं, अनंत हैं। ऐसे ही जैन दर्शन मानता है कि संसार में जीव आत्माओं की संख्या जो है वो अनंत है।
और जितने प्राणी उतनी जीवात्माएं, और चूंकि jivatma जो है वो कैसी हैं, जीव जो हैं वो संख्या में अनंत हैं, इसलिए आत्माएं, jivatma भी असंख्य। तो वो जैन दर्शन के ये जो मत हैं इनको न्याय सांख्य और पाश्चात्य दार्शनिक लाइबनिज भी स्वीकार करते हैं। आगे है, अब बात करते हैं jivatma और शरीर का जो संबंध होता है वो संबंध क्या है। देखिए, ये हम मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जीव आत्मा एक चेतन द्रव्य है जो अनंत चातुष्टय से युक्त होती है, उनमें चार अनंताएं पाई जाती हैं, और शरीर कैसा होता है, अचेतन होता है। ठीक है, तो इन दो विरोधी गुण वाली ये चीज़ें साथ साथ कैसे रह लेती हैं, ठीक है, और इनका जो संबंध होता है वो कैसा होता है। तो देखिए, जीव आत्मा जो है, आपने देखा है गुब्बारा, जैसे गुब्बारे में जब हम हवा भरते हैं तो हवा जो है उस गुब्बारे के प्रत्येक कोने कोने तक पहुंच जाती है। ठीक है, मैकडॉल जाते हैं तो बलून देखते हैं मैकडॉल्स वाला, उसमें उसके अंदर उसे कैसे तैयार करते हैं, हवा भर के, है ना, हवा भरते हैं, और वो जो हवा होती है, जो वायु हमने उसमें डाली है, वो उसके हर भाग तक पहुंच जाती है। ठीक है, तो ऐसे ही जो jivatma होती है वो, जैसे सब दर्शन जो है, दर्शन और धर्म की अगर बात करें तो कोई कहता है आत्मा का निवास यहाँ होता है, जैसे कोई जहाँ हम तिलक लगाते हैं आत्मा का निवास वहाँ मानता है कि शरीर में आत्मा का ये केंद्र होता है, यहाँ आत्मा निवास करती है, पूरे शरीर में नहीं करती। ठीक है, या कोई कहीं बताता है, कोई कहीं बताता है। जैन दर्शन ये कहता है कि जो jivatma होती है तो वो jivatma किसी एक भाग में ना रहकर संपूर्ण शरीर के पूरे पूरे शरीर में एक समान रूप से निवास करती है। ठीक है, जैसा शरीर का आकार होता है वैसा ही वह परिणाम ले लेती है, मानी वैसा ही वह आकार ले लेती है, इसलिए जो jivatma है वो शरीर की परिणामी होती है। ठीक है, इसका उदाहरण है दीपक से इसको समझाया जाता है। ऐसे कि जैसे हम एक दीपक को एक कमरे में जला देते हैं तो दीपक जैसे दीपक का जो प्रकाश होता है वो उस कमरे का आकार धारण कर लेता है। चौकोर कमरे में जलाते हैं तो चौकोर, मैंने अभी पहले उदाहरण दे दिया। तो जैसे प्रकाश जिस कमरे में या जिस प्रकार के जिस भी प्रकार के कमरे में या जिस भी प्रकार के स्थान में जलाया जाता है तो उससे निकला प्रकाश जो होता है वो उसी का रूप धारण कर लेता है। वैसे ही ये जो आत्मा होती है वो शरीर में, जिस शरीर में जाएगी उसी शरीर का रूप धारण कर लेती है। यदि छोटे शरीर में जाएगी तो आत्मा छोटी हो जाएगी, और यदि वही आत्मा बड़े शरीर में प्रवेश करती है तो आत्मा का रूप बड़ा हो जाता है। जैसे चींटी में जो आत्मा है वो छोटी है जैन दर्शन के अनुसार, और हाथी में जो आत्मा है वो कैसी है, बड़ी है जैन दर्शन के अनुसार, मात्रात्मक रूप से, है ना। आत्माओं में कोई गुणात्मक भेद नहीं मानता, मैं आपको बता दूं जैन दर्शन, यानी सभी आत्माएं गुण रूप से एक जैसी हैं, ठीक है। यानी सभी आत्माएं, चींटी की आत्मा हो चाहे हाथी की आत्मा हो, दोनों में अनंत चातुष्टय है, दोनों में चेतना है। तो गुणात्मक रूप से दोनों आत्माएं हाथी की और चींटी की एक जैसी है, लेकिन उसमें मात्रात्मक भेद है। तो जीवात्मा में जैन दर्शन सिर्फ मात्रात्मक भेद मानता है, गुणात्मक भेद नहीं मानता। मात्रात्मक भेद, भेद ऐसे मानता है कि छोटी जीव की आत्मा छोटी होती है और बड़े जीव की आत्मा बड़ी होती है। तो शरीर की प्रणामी कैसे हो जाती है आत्मा, यानी जिस शरीर में जाती है उस शरीर का रूप धारण कैसे कर लेती है, यह होता है उसके अंदर दो चीज़ें पाई जाती हैं, संकुचनशीलता और प्रसरणशीलता। तो प्रसरणशीलता जो होती है उसके कारण तो जीवात्मा फैलकर बड़ी हो जाती है, ठीक है, तो बड़े बड़े शरीर को धारण कर लेती है। और संकुचनशीलता के कारण जीवात्मा जो है वो छोटी होकर यानी सिकुड़ कर छोटे जीव में प्रवेश कर लेती है, ठीक है। तो ये दो चीज़ों के कारण वह शरीर की प्रणामी होती है, संकुचनशीलता और प्रसरणशीलता के कारण, ठीक है। अब एक बड़ी समस्या उत्पन्न हो जाती है। अब हम ये देखते हैं कि जीव जो है, हमारा ये शरीर जो है वो किस में आता है, वो पुद्गल से बना हुआ है, मैंने बताया अचेतन है, तो निश्चित रूप से किसकी श्रेणी में रखा जाएगा। या अगर इस शरीर की बात करें तो ये पुद्गल युक्त होने के कारण, पुद्गल किसका हिस्सा होता है, अजीव का, मैंने पहले बताया था, तो पुद्गल से बना है। और यह भी क्या है, अस्तिकाय द्रव्य है हमारा शरीर जो है, और जीवात्मा जो है वो भी अस्तिकाय द्रव्य है। अब दोनों अस्तिकाय द्रव्य हैं, इसका मतलब क्या है, दोनों स्थान घेरते हैं। हमारा शरीर देखते हो हम, देखते हो ना, हम लोग भी स्थान घेरते हैं, और उधर जो जीवात्मा है वो भी अस्तिकाय द्रव्य की श्रेणी में रखी जाती है, तो वह भी स्थान घेरती है। अब ये बात समझ में नहीं आती कि दोनों स्थान घेरते हैं, ठीक है, तो शरीर में आत्मा प्रवेश कैसे कर लेती है, क्योंकि शरीर जब आत्मा प्रवेश करेगी शरीर में तो आत्मा भी स्थान घेरेगी। इसको ऐसे समझा जा सकता है कि जहाँ एक बड़ा पत्थर रखा है, अब बड़ा पत्थर एक अस्तिकाय द्रव्य है, ठीक है, उसने उतना स्थान घेर रखा है, क्या वहाँ कोई दूसरा द्रव्य रखा जा सकता है? वह अपने अंदर किसी दूसरे द्रव्य को रखने देगा, प्रवेश करने देगा पत्थर? नहीं ना।
तो स्वाभाविक बात है, यहाँ यह प्रश्न सोचने पर मजबूर कर देता है। दोनों ही jivatma और ये जो शरीर है वो दोनों ही स्थान घेरते हैं, फिर इस शरीर में आत्मा प्रवेश कैसे कर लेती है? तो जैन दार्शनिक यहाँ यह कहते हैं कि jivatma जो है होती है वह अन्य द्रव्यों की तरह स्थान नहीं घेरती जैसे कि अन्य द्रव्य घेरते हैं, बल्कि वह प्रकाश की तरह स्थान घेरती है, जैसे प्रकाश घेरता है। प्रकाश जो होता है, जैसे आपने देखा होगा कि हम एक कमरे के अंदर कितने भी बल्ब लगा सकते हैं, सारे बल्ब उस कमरे को प्रकाशित करेंगे और अधिक तेज़ी से। एक बल्ब होगा तो प्रकाशित होगा कमरा, लेकिन प्रकाश की वहाँ तीव्रता कम, यानी रोशनी हमें कम दिखेगी। और दो बल्ब होंगे तो वह भी दोनों एक साथ प्रकाशित कर सकते हैं कमरे को, थोड़ी तीव्रता बढ़ जाएगी। समझ रहे हैं? तो कमरे को एक साथ जैसे दो बल्ब या दो दीपक प्रकाशित कर सकते हैं और वह एक दूसरे से बिना प्रभावित हुए रह सकते हैं। दोनों दीपकों का प्रभाव, प्रकाश जो है एक दूसरे को बिना प्रभावित किए रह सकता है। वैसे ही जो आत्मा होती है, तो जैसे वहाँ पर प्रकाश कमरे के अंदर स्थान घेरता है, वैसे ही यहाँ jivatma जो होती है वह शरीर के अंदर प्रकाश, शरीर के अंदर स्थान घेरती है। और जैन दार्शनिक तो यहाँ तक कहते हैं कि जैसे कमरे को दो दीपक एक साथ प्रकाशित कर सकते हैं, वैसे ही एक से अधिक आत्मा शरीर के अंदर प्रवेश कर सकती हैं। ठीक है, तो आत्मा अन्य द्रव्यों की, अन्य अस्तिकाय द्रव्यों की तुलना में अलग प्रकार से स्थान घेरती है। तो जैन दार्शनिकों की यहाँ विशेष बात यह है कि एक शरीर में एक या एक से अधिक आत्मा के निवास को भी वे स्वीकार कर लेते हैं। आगे है कि jivatma जो होती है वो शरीर के बंधन में क्यों पड़ जाती है, उसका जो कारण होता है, वैसे उसके पांच कारण बताए जाते हैं। ये पांच कारण हैं मिथ्यात्व, अभिरति, प्रमाद, कषाय और योग। ये पांच चीज़ें होती हैं। मैं बंधन और मुक्ति जब आपको पढ़ाऊँगा, यानी आत्मा में बंधन, शरीर के बंधन में कब पड़ती है और उसकी मुक्ति यानी मोक्ष कब उसे कैसे प्राप्त होती है, उन चीज़ों पे हम आगे अगले वीडियो में बात करेंगे और हमारा जैन दर्शन जो है समाप्त हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद कुछ अगला नया शुरू करेंगे। तो jivatma के बंधनों का कारण ये पांच चीज़ें बताई जाती हैं, मिथ्यात्व, अभिरति, प्रमाद, कषाय और योग। और ये पांचों चीज़ें कैसी हैं? ये पांचों स्वभावता कैसी हैं? पुद्गल, पुद्गल हैं। तो ये क्या होती हैं? ये इन चीज़ों के कारण, इन चीज़ों के कारण जो jivatma होती है वो पुद्गल के कणों को, यानी कर्म पुद्गलों को अपनी ओर आकर्षित करती है। अब अब जानते हैं कि हमारा जो शरीर है वो किससे बना हुआ है? पुद्गल से निर्मित है, है ना। पुद्गल थोड़ा बहुत तो मैंने उतना जितना मतलब है उस मतलब के लिए तो मैं पिछले वीडियो में समझा चुका हूँ, तो यहाँ आप समझ पा रहे होंगे पुद्गल से मेरा क्या अर्थ है। तो शरीर हमारा पुद्गल युक्त होता है। तो jivatma जब इन चीज़ों से युक्त हो जाती है तो वह उसकी ओर क्या होने लगता है? कर्म पुद्गलों का प्रवाह होने लगता है। उन कर्म पुद्गलों, पुद्गलों के प्रवाह के कारण जो है शरीर जो है, jivatma जो है वो शरीर के बंधन में पड़ जाती है। ठीक है, इसको बहुत डीपली हम समझाएंगे अगले वीडियो में। मैंने थोड़ा रेफरेंस या थोड़ा सा थोड़ा सा अब यहाँ पे आपको जानकारी हो जाए इसलिए यहाँ डाल दिया था, तो यहाँ पे ज़्यादा बात करना कोई फ़ायदा नहीं है। तो अब jivatma के भेद समझ लेते हैं। अब जो जीव हैं जैन दर्शन के अनुसार उनके दो प्रकार बताए जाते हैं, एक तो मुक्त और एक बद्ध। मुक्त का अर्थ होता है जो स्वतंत्र हो, है ना, जिन्हें मुक्ति प्राप्त हो गई हो, और दूसरा होता है बद्ध। बद्ध जीव वह होता है, जीव से यहाँ जीव से तात्पर्य jivatma से है, ध्यान रखना। तो एक तो मुक्त jivatma और एक बद्ध jivatma, ये दो प्रकार की जीवात्माओं का जैन दर्शन में उल्लेख मिलता है। मुक्त jivatma वह होती है जो शरीर के बंधन में ना पड़ी हो या शरीर के बंधन से मुक्ति पा चुकी हो, जैसे कि केवली होते हैं। केवली जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो चुके होते हैं, ठीक है, तो वे मुक्त हैं। अब केवली में भी दो प्रकार होते हैं, संयोग केवली और संयोग के केवली और वियोग केवली। अब जो बद्ध jivatma होती है, बद्ध jivatma वह होती है जो शरीर के बंधन में पड़ी हो। इन संसार में जितने भी प्राणधारी जीव दिख रहे हैं आपको, वे सभी कैसे हैं? बद्ध जीव हैं। चाहे वह कोई भी हो, छोटा बड़ा, चींटी हाथी, मैं आप सब तुम, जो भी लोग हैं, सभी लोग क्या हैं? वो बद्ध jivatma है। ठीक है, तो मुक्त केवली हैं जिन्हें दिव्य ज्ञान की प्राप्ति हो गई है, वे जीवात्माएं मुक्त हैं। और जो अभी इस सांसारिक चक्र में, सांसारिक जीवन चक्र में जो फंसे हुए हैं, जन्म मरण के चक्र में फंसे हुए हैं और दुख भोग रहे हैं, वो क्या हैं? वो बद्ध जीव हैं। अब जो ये बद्ध जीव है, ये दो प्रकार का होता है, एक स्थावर यानी स्टैटिक, यानी जो एक जगह स्थिर रहे, और दूसरा होता है जंगम या त्रस या मोबाइल, यानी जो विचरण कर सके, यहाँ से वहाँ अपना स्थान परिवर्तित कर सके। तो स्थावर जो होते हैं वो एक ही स्थान पर बने रहते हैं, और ये कैसे होते हैं? एक इंद्रिय, यानी इनमें सिर्फ एक इंद्रिय सक्रिय होती है, एक ही इंद्रिय होती है, ठीक है, और ये चल फिर नहीं पाते, यानी अपना स्थान परिवर्तन समय के साथ इनका स्थान परिवर्तन नहीं होता है। ये एक ही अवस्था यानी ब्राह्म अवस्था में एक ही जगह पर पूरे जीवन काल तक बने रहते हैं, जैसे कि वृक्ष, ठीक है। तो इनमें सिर्फ एक ही इंद्रिय होती है वृक्षों में, वो होती है स्पर्श। हमने छुई मुई का पेड़ देखा है, मैं आगे बताऊंगा। छुई मुई में स्पर्श को वह अनुभव करती है, हम छूते हैं उसको तो उसमें संकुचन होता है उसके पत्तों में, ठीक है, यानी पत्ते जो पत्ते जो होते हैं वो थोड़ा सिकुड़ जाते हैं। तो स्पर्श का अनुभव ये जो होते हैं वो करते हैं कौन? स्थावर। और जंगम जो होते हैं वो एक से अधिक इंद्रिय वाले जीव होते हैं। अधिकतम कितनी? पांच इंद्रियां होती हैं, ठीक है। तो एक इंद्रिय वाले तो स्थावर, और दो से लेके पांच इंद्रिय वाले जो जीव होते हैं वो किस में आते हैं? जंगम। जंगम यानी त्रस यानी मोबाइल। तो ये चल फिर सकते हैं, अपना स्थान परिवर्तन परिवर्तित कर सकते हैं। अब इस चित्र को समझ लीजिए। देखिए स्थावर जो होते हैं वो कैसे हैं? एक इंद्रिय, एक इंद्रिय जो जीव हैं वे। अब उसमें एक इंद्रिय जो होती है वो होती है स्पर्श, वो स्पर्श को अनुभव करते हैं जैसे कि वृक्ष, ठीक है। और जंगम जो होते हैं इनके चार प्रकार हैं। दो इंद्रिय वाले यानी द्विइंद्रिय, तो इनमें स्पर्श और स्वाद का अनुभव भी इन्हें होता है जैसे कि घोंघा। और त्रिइंद्रिय यानी तीन इंद्रिय वाले, इनमें स्पर्श, स्वाद और ये गंध को अनुभव करते हैं जैसे कि चींटी। और होते हैं चार इंद्रिय वाले, ये मैंने बहुत छोटा छोटा लिखा है तो शायद आप पता नहीं आपको दिखेगा ठीक से नहीं, वीडियो की यहाँ क्वालिटी हाई कर लेना तो शायद दिख जाएगा ये जो मैंने लिखा है। चार इंद्रिय वाले, इनमें चार इंद्रियां सक्रिय होती हैं, स्पर्श, स्वाद, गंध और रूप का अनुभव कर पाते हैं जैसे कि मच्छर और भौरा आदि। और पांच इंद्रिय वाले, पांच इंद्रिय वाले जो होते हैं उनमें पांचों इंद्रिय सक्रिय होती हैं, स्वाद, स्पर्श, स्वाद, गंध, रूप और श्रवण, यानी कि वे स्वाद ले सकते हैं, स्पर्श को अनुभव कर सकते हैं, गंध पता कर सकते हैं, सूंघ सकते हैं, रूप यानी उनके नेत्र भी होते हैं, श्रवण यानी वह सुन सकते हैं। ऐसा मनुष्य है। तो ये जंगम है और ये स्थावर, बद्ध जीव के दो प्रकार। अब मैं बात करता हूँ तो हमारा जो जीव वाला, जो jivatma वाला जो सेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका। अब मैं बात कर लेता हूँ अजीब का बहुत जल्दी से। अजीब जो होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं। अजीब जो हैं वो चार प्रकार के होते हैं, एक धर्म, एक अधर्म, पुद्गल और आकाश। तो इन चार चीज़ों को अजीब की श्रेणी में रखा जाता है, ठीक है। सबसे पहले आता है धर्म और अधर्म। अब धर्म और अधर्म क्या है? देखिए धर्म वह है जो जीव की गति में सहायक होता है। हम इस संसार में देखते हैं, हम जंगम द्रव्यों की बात करते हैं ना, जंगम जीव की, है ना। मैंने बताया जीव जो होता है वो दो प्रकार का होता है, मुक्त और बद्ध। अब जो बद्ध होता है, बद्ध में हम लोग आते हैं, हम और ये बाकी प्राणी जो हैं वो सब आते हैं और वो गति कर सकते हैं, है ना। जंगम जो होते हैं, मोबाइल यानी त्रस, वे एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकते हैं। तो द्रव्यों में क्या होती है? गति होती है। क्या होती है? गति।
तो जो जीव की गति में सहायक है उसी को क्या कहा जाता है? धर्म। जैसे मछली को आप देखिए, मछली का उदाहरण यहाँ समझिए। मछली का स्वभाव है गतिशीलता यानी गति करना, ठीक है, लेकिन उसकी गति में सहायक यानी जल के बिना क्या वह गति कर सकती है? नहीं। तो जल क्या है? उसकी गति में सहायक है। उसकी गति के लिए जल चाहिए ही चाहिए, तभी गति करेगी। सर्प जो होता है उसकी गति के लिए भूमि की आवश्यकता है, है ना, यानी पृथ्वी की आवश्यकता है उसके लिए। पृथ्वी के बिना उसकी गति संभव नहीं है। और शब्द जो होता है, शब्द की गति के लिए क्या चाहिए? वायु। शब्द यानी ध्वनि। देख, ध्वनि को एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, यानी वायु की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो शब्द की गति के लिए वायु चाहिए, सर्प की गति के लिए भूमि चाहिए, और जैसे मछली की गति के लिए क्या चाहिए? जल। तो ऐसे ही सभी जीवों की गति के लिए जिस चीज़ की आवश्यकता होती है वो है द्रव्य। तो एक बात ध्यान रखने की है कि जो धर्म होता है वो, माफ़ कीजिएगा, सब सभी जीवों की गति के लिए जो आवश्यक द्रव्य है, अजीव द्रव्य, वह है धर्म। तो धर्म जो है वो क्या होता है? वो गति में सहायक होता है, वह गति को जन्म नहीं देता, ठीक है। गति किसमें होती है? जीव में होती है। जैसे मछली के अंदर है गति, उधर सांप के अंदर है गति। ना तो मछली को जल से गति प्राप्त होती है, ना तो सांप को भूमि से। ये तो जीव के अंदर ही होती है गति। लेकिन फिर धर्म का क्या काम है? धर्म जो है वो गति में केवल सहायक होता है, ठीक है। तो धर्म ऐसे अजीव द्रव्य हैं जो जीव की गति में सहायक होते हैं। तो ये सिर्फ सहायक हैं, ये उत्पादक नहीं है, गति को जन्म नहीं देते, केवल सहायता करते हैं गति करने में जीव को, ठीक है। यहाँ ये दो उदाहरण हैं। एक बात और बता दूं कि धर्म जो है वो कैसा है? इनविजिबल है, यानी अदृश्य है, हम उसे देख नहीं सकते, उसका आ, सिर्फ अनुमान ही किया जा सकता है, है ना, उसका प्रत्यक्ष नहीं कर सकते हम। दूसरी ओर अधर्म जो है वो धर्म के बिल्कुल विपरीत है, क्योंकि अधर्म क्या करता है? जहाँ धर्म जो है गति प्रदान करता है, वहीं अधर्म क्या है? उसे विश्राम प्रदान करता है जीव को, यानी जीव की गति को जो रोकता है वो अधर्म है। तो जीव की गति को रोकने में जो सहायक है, सहायक होता है, वही क्या है? वही अधर्म होता है। यानी ये वैसे अर्थ में प्रयोग नहीं किए गए हैं धर्म और अधर्म, जैसे कि सामान्यतः हम समझते हैं, है ना। धर्म से हम पुण्य का अर्थ लगाते हैं, अधर्म से हम पाप का अर्थ लगाते हैं। तो यहाँ तो बिल्कुल अलग ही इनके अर्थ हैं। तो अधर्म जो क्या है? अधर्म वह है जो गति का विरोधी है, और किसका सहयोगी है?
स्थैतिकता का, यानी चीज़ों को रोकने का, चीज़ों को ब्रह्मावस्था में या विश्राम में जो लाने वाला है वो अधर्म है। जैसे कि वृक्ष की छाया है ना, वृक्ष की छाया किसी पथिक को मिल जाती है तो वह चलते च, अगर चल उसकी गति को रोक देती है, मानी वह उसके नीचे बैठकर विश्राम करने लगता है। तो छाया जो है उसने पथिक को रोक दिया, इसलिए छाया को, छाया क्या है, अधर्म है ना, क्योंकि उसने जो गतिशील जीव था उसको क्या किस में ला दिया, विश्राम में, है, विश्राम की अवस्था में, यानी उसे रोक दिया, उसकी गति को रोक दिया। तो जो गति को रोक देता है वही जो है जीव की गति को रोकने वाला अधर्म है। ठीक है, ये दोनों ही दृश्य नहीं है, इनका प्रत्यक्ष नहीं होता और इनकी अनुमान से हम जो है वो सिद्धि करते हैं। आगे है पुद्गल। पुद्गल वह है जो जड़ पदार्थ है। ठीक है, इस संसार में हम जो भी कुछ देखते हैं, सारी चीज़ें जिनमें चेतना नहीं होती, ठीक है, वो सब क्या है, पुद्गल हैं। तो पुद्गल वह है, पुद्गल के लिए कहा जाता है कि पूर्यंती गलंती चा, यानी कि जो पूर्ण होता रहे और गलता रहे। पूर्ण होने से तात्पर्य है पूर्ण होने से संयोग या मिलन से, यानी जो मिलता रहे, यानी जो संयोग जिसमें संयोग होता रहे। और गलंती का यानी गलने का अर्थ है विभाजन, यानी जो टूटता रहे, यानी जिसमें वियोग होता रहे, यानी जिसमें संयोग और वियोग पाया जाता है, जिसमें पूर्णता और और विभाजन पाया जाता है, वही क्या है, वही पुद्गल है। ठीक है, तो जितने भी जड़ द्रव्य हैं, है ना, जड़ द्रव्य यानी अचेतन द्रव्य जितने भी हैं वो सारे के सारे क्या हैं, पुद्गल हैं। तो हमारा शरीर जो है वो भी पुद्गल है, ठीक है, क्योंकि ये अचेतन है, इसमें तो चेतना होती नहीं है। आत्मा जब इसमें प्रवेश करती है तो ये चेतन हो जाता है। ठीक है, और ईंट पत्थर सभी चीज़ें, ये भूमि, ठीक है, वृक्ष नहीं है, लेकिन वृक्ष, वृक्ष किस में रखे जाते हैं, जीव में, है ना, ध्यान रहे। ये कैसे हैं, एक इंद्रिय, एक इंद्रिय बद्ध जीव। ठीक है, तो ये जो होते हैं क्या है, ये पुद्गल जड़ पदार्थ होते हैं और इनके, इनके दो प्रकार बताए गए हैं। तो एक है अणु, इसे परमाणु भी कहते हैं, यानी एटम, है ना, और दूसरा है अणु परमाणु, और दूसरा है संघात या स्कंध। तो अणु जो होता है वो क्या है, वो पुद्गल का सूक्ष्मतम यानी छोटे से छोटा भाग है, जिसे और छोटा ना किया जा सके, यानी इसे और नहीं, तो जैसे आ, कोई भी पदार्थ है आप उसे तोड़िए, ठीक है, उसमें विभाजन कीजिए और उसको तोड़ते जाइए, तोड़ते जाइए, तोड़ते जाइए, तोड़ते जाइए और अंततः आपको एक इतना सूक्ष्मतम कण प्राप्त हो जाएगा कि जिसे आप और विभाजन जिसका नहीं कर सकते, ठीक है। तो जो अंत बिल्कुल अंतिम और सूक्ष्म सूक्ष्मतम जो पुद्गल का कण है वही क्या है, वही अणु है, समझ रहे हो। तो जो अणु होते हैं या जो परमाणु होते हैं उनमें विभाजन नहीं होता, ठीक है। और ये कैसे होते हैं, सूक्ष्मतम, इन्हें हम इनका हम प्रत्यक्ष भी नहीं कर सकते आंखों से या किसी भी चीज़ से, अपनी किसी भी इंद्रिय का प्रयोग करके भी हम उसका प्रत्यक्ष नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये अदृश्य होता है, इसका हम प्रत्यक्ष नहीं कर पाते। और ये अणु जब मिलते हैं, दो या दो से अधिक अधिक अणु जब मिलते हैं तो किसका निर्माण कर देते हैं, संघात का या स्कंध का या कंपाउंड का, ठीक है। तो जितने भी ये पदार्थ हैं ये सारे के सारे किससे बने हैं, अणु। बहुत सारे अणुओं का झुंड जो होता है उसको ही क्या कहा गया है, संघात, समझ रहे हो। जब यानी ग्रुप ऑफ एटम्स, वही क्या है, संघात। तो ये सारे मिलकर इकट्ठे होकर अणु जो है वो संघात का निर्माण कर देते हैं। तो पुद्गल के दो रूप, अणु और संघात। अब पुद्गल में गुण बताए जाते हैं, चार गुण हैं पुद्गल में, स्पर्श, स्वाद, गंध और रूप, ठीक है। और इसके साथ ही देखिए वैसे पांच गुण माने जाते हैं, पांच ज्ञान ज्ञानेंद्रियां हैं, ठीक है, हमारे हम मनुष्यों की। हम उनसे पांच चीज़ों का अनुभव कर लेते हैं, स्पर्श, स्वाद, गंध और रूप का। लेकिन जैन दर्शन ये मानता है कि पुद्गल में सिर्फ चार ही गुण होते हैं, यानी स्थायी धर्म जो होते हैं पुद्गल के वो चार ही हैं, स्पर्श, स्वाद, गंध और रूप, ठीक है। वो शब्द को गुण के रूप में स्वीकार नहीं करता, लेकिन क्या किस में मान लेता है, वह पुद्गल के पर्याय के रूप में उसे स्वीकार कर लेता है, ठीक है। तो शब्द जो है वो पुद्गल का क्या है, पर्याय है। यहाँ विशेष बात यह है कि लूसिपस और डेमोक्रिटस जो नाम के पाश्चात्य दार्शनिक हैं, ये परमाणुवादी दार्शनिक हैं यूनान के, ठीक है। इनके बारे में हम पढ़ेंगे। लूसिपस के बारे में तो शायद ना के बराबर ही पढ़ेंगे, डेमोक्रिटस के बारे में भी थोड़ा ही पढ़ेंगे, हमारे सिलेबस में ये नहीं आते। हमारा सिलेबस प्लूटो से शुरू होता है, हमारे सिलेबस में <clears throat> सुकरात भी नहीं आते हैं कायदे में, तो तो ये कहाँ से आ जाएंगे, ठीक है। तो जो यूनानी परमाणु परमाणुवादी दार्शनिक जो हैं वो ये मानते हैं कि जो अणु कैसा है, वो गुणहीन है, उसमें कोई गुण नहीं है। और जहाँ जैन दर्शन क्या मानता है उसे, गुणयुक्त, उसमें ये गुण स्वीकार करता है, ठीक है।
अब बात करते हैं आकाश की, ठीक है। तो चौथा जो हमारा पुद्गल है वो अजीब द्रव्य है, वो क्या है? आकाश यानी स्काई, ठीक है। अब देखिए, एक अनुमान किया जा सकता है ऐसे कि इस संसार में बहुत सारे द्रव्य पाए जाते हैं, अनेक द्रव्य है ना, अनेकांतवादी है ना ये जैन दर्शन, तो अनेक द्रव्यों को स्वीकार करता है और ये कहता है कि द्रव्यों में क्या होता है? विस्तार होता है। अब जब इस संसार में अनेक जीवों की वो सत्ता को मान रहा है तो एक बात निश्चित होगी ना कि इन द्रव्यों को रहने के लिए जगह चाहिए कि नहीं। तो ये द्रव्य रहते कहाँ हैं? पृथ्वी, पूरा की पूरा पृथ्वी एक द्रव्य है, ये रहेगा कहाँ? सोचिए। हम और आपकी अगर बात करें, हम और आप तो पृथ्वी पर रह लेंगे, और पृथ्वी किस में रहेगी फिर? वो भी तो द्रव्य है, है ना। और बहुत सारे ग्रह हैं पृथ्वी से भी बड़े बड़े, उन सबको रहने के लिए जगह चाहिए, है ना। तो इन सबको रहने के लिए जो जगह उपलब्ध कराता है, सभी द्रव्यों द्रव्यों के लिए जगह चाहिए रहने के लिए, और जो जगह उपलब्ध कराता है वही क्या है? आकाश है, ठीक है। आकाश की विशेषता यह है कि इसका भी हम प्रत्यक्ष नहीं कर सकते, केवल इसकी अनुमान से सिद्धि होती है। हम देखते हैं कि संसार में बहुत सारी वस्तुओं ने रहने के लिए जगह चाहिए, इसलिए अनुमानतः आकाश होना ही चाहिए, स्पेस चाहिए, ठीक है। तो स्पेस जो है यानी यहाँ पे वही आकाश है, ठीक है। अब इसके दो रूप बताए जाते हैं, एक है लोकाकाश और एक है अलोकाकाश। लोकाकाश वहाँ तक फैला हुआ है जहाँ तक द्रव्य का विस्तार, यानी जहाँ तक द्रव्य फैला हुआ है, यानी हमारे ब्रह्मांड तक जो सीमित है वो तो है लोकाकाश। ये अब ब्रह्मांड से मेरा तात्पर्य क्या है? ब्रह्मांड जो है उसकी मैं बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि ब्रह्मांड उसे कहते हैं जहाँ तक ग्रह नक्षत्र फैले हुए हैं, ठीक है, ब्रह्मांड में, है ना। और अलोकाकाश जो है, जो ब्रह्मांड के पार भी जाता है, अलोकाकाश, जहाँ द्रव्य नहीं है, जहाँ कोई द्रव्य नहीं मिलेगा। इसको आप ऐसे देख सकते हैं कि यह आपका क्या है, ये ब्रह्मांड है, और इसके बाद तो ब्रह्मांड के अंदर अंदर, यानी इसके अंदर अंदर तो सारे ग्रह नक्षत्र जितना भी संसार में द्रव्य है, इस ब्रह्मांड में द्रव्य है, वो सब यहाँ तक सीमित है। और इसके बाद ये जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, इसमें कोई भी द्रव्य नहीं है। तो ये जो हमारा लोकाकाश है वो केवल यहाँ तक सीमित है, और अलोकाकाश वो यहाँ तक जाता है, बाहर भी जाता है, ठीक है। जहाँ द्रव्य नहीं है उसकी पहुँच वहाँ तक भी है।
तो अलोकाकाश में, लोकाकाश में जो द्रव्यों को स्थान उपलब्ध कराता है वह ये लोकाकाश है, और उसके बाहर तो कोई है, कुछ है ही नहीं। ठीक है, अब बात आती है, एक मिनट यहाँ सुन लीजिए धर्म की। देखिए जो धर्म होता है ना, धर्म क्या है? द्रव्य को गति में सहायता करने वाली द्रव्य। जो धर्म है वो भी केवल लोकाकाश तक ही सीमित रहता है, क्योंकि द्रव्यों, द्रव्य जो है वो इसी ब्रह्मांड के अंदर गतिशील है। ठीक है, तो जो धर्म का जो, धर्म की जो पहुंच है वो कहाँ तक है? इस लोकाकाश तक ही है। ठीक है, अलोकाकाश में धर्म भी नहीं है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, क्योंकि धर्म भी एक द्रव्य है और अलोकाकाश तो वह है जहाँ पे कोई द्रव्य ही ना हो। ठीक है, अब मैं बात कर लूँ अनस्तिकाय द्रव्य। मैंने कहा था अनस्तिकाय द्रव्य में सिर्फ एक ही चीज़ को लिया जाता है, वो है काल। ध्यान रखें, अब तक जो चला जीव और अजीव वो क्या था? अस्तिकाय, वो अस्तिकाय द्रव्य था, और ये है, ये है अनस्तिकाय। ठीक है, तो अनस्तिकाय में सिर्फ काल को रखा जाता है, मैंने आपको बताया था। इसके दो प्रकार होते हैं, एक होता है पारमार्थिक या नित्य काल, दूसरा होता है व्यवहारिक या सापेक्ष काल। ठीक है, यानी पारमार्थिक यानी रियल टाइम, और व्यवहारिक होता है वो आपका, वो होता है रिलेटिव टाइम। ठीक है, तो पारमार्थिक काल की एक खास बात होती है कि इसका ना तो आदि होता है ना अंत होता है, ना ये कभी शुरू होता है ना ये कभी ख़त्म होता है। ये अनंत काल से चल रहा है और अनंत काल तक चलता रहेगा, पारमार्थिक काल जो होता है। और व्यवहारिक काल जो होता है वो उसका, उसकी शुरुआत भी होती है और उसका अंत भी होता है, यानी उसकी आदि भी है और उसका अंत भी है। अब आप देख लीजिए ज़रा, व्यवहारिक काल के अंदर आते हैं घंटा, मिनट, सेकंड, दिन, है ना, साल, महीना, ये सब क्या है? ये व्यवहारिक, ये व्यवहारिक हैं, ये व्यवहारिक काल है। इसको हम कहते हैं समय। इनकी शुरुआत होती है, मिनट की शुरुआत होती है, मिनट का अंत होता है, सेकंड की शुरुआत होती है, सेकंड का अंत होता है, दिन की शुरुआत होती है, दिन का अंत होता है, महीने की शुरुआत होती है, महीने का अंत होता है। तो इनका आदि और अंत दोनों होता है, ये व्यवहारिक काल है। तो व्यवहारिक काल जो होते हैं वो किस चीज़ के लिए होते हैं? वो परिवर्तन को दिखाने वाले होते हैं। चीज़ों में परिवर्तन हो रहा है, एक आम एक महीने में पक गया, ठीक है, तो इस, इस चीज़ के लिए जो है ये जो है व्यवहारिक काल है। आम में परिवर्तन हो गया एक महीने में, तो परिवर्तन को दिखाने के लिए जो चाहिए वो तो चाहिए, वो है व्यवहारिक काल। ठीक है, और जो चीज़ों की कंटिन्यूटी को दिखाने के लिए चाहिए, यानी वर्तना को दिखाने के लिए चाहिए या सातत्य को दिखाने के लिए चाहिए, है ना, या निरंतरता को दिखाने के लिए जो चाहिए, यानी जिसमें जी द्रव्य की निरंतरता होती है, निरंतरता पाई जाती है, वो होता है पारमार्थिक काल। निरंतरता से यहाँ तात्पर्य जो है कि इस संसार को देखिए, ये संसार जब से आरंभ हुआ है शायद तभी से पारमार्थिक काल होगा निश्चित रूप से, क्योंकि चीज़ें इसी के अंदर परिवर्तित हो क्रम में बनी हुई हैं। जैसे कि जीव, जैसे कि मैं हूँ, या कोई भी प्राणी ले लीजिए, वो अभी है और वो नष्ट होगा और उसके बाद पुनः उसका जन्म होगा, पुनः नष्ट होगा, पुनः जन्म होगा, पुनः नष्ट होगा, पुनः जन्म होगा, ठीक है। तो ये जो निरंतरता जिसमें चली आ रही है लगातार, ठीक है, दीर्घकालिक निरंतरता जो है, उसे समझाने, बताने और प्रदर्शित करने के लिए जिस काल की ज़रूरत है वो होता है पारमार्थिक काल। इसका कोई अंत नहीं, कोई आदि नहीं, ठीक है। तो विशेष बात यह है, पारमार्थिक काल को ही हम काल कहते हैं, और जो व्यवहारिक काल होता है यानी सापेक्ष काल जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, समय, ठीक है। तो हम इसे मिनट, घंटा, दिन, महीना, साल में गिन सकते हैं। पारमार्थिक काल की आप गणना नहीं कर सकते, ठीक है। दूसरी बात यह है कि पारमार्थिक काल निरंतरता को दर्शाता है, जबकि व्यवहारिक काल जो होता है वो किसे दर्शाता है, वो, वो परिवर्तन को, ठीक है। तो पारमार्थिक काल निरंतर, निरंतरता या सातत्य या वर्तना को दिखाता है, व्यवहारिक काल परिवर्तन को। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद। ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं। darshanik bharat से जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद।